बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A day in my life में आपको वेलकम करते हैं <coughs> और दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे। और ये सुबह का टाइम है, सुबह का टाइम यानी कि तकरीबन कोई बारह बजे का टाइम है और आज मैं बहुत देर से उठी हूँ। और मैंने आपको बताया था ना पिछले व्लॉग में कि मेरी सिस्टर ने आज चले जाना था, तो कल वो रात को चली गई थी। उसके बाद किचन वगैरह सब नीट करके बर्तन वर्तन धो लिए थे हमने और उसके बाद हम लोग जो है ना गप्पे शप्पे लगाते रहे, यानी मेरी बेटी जो है ना हम लोग मिल के बातें करते रहे। और फिर उसके बाद हम लोग सोए हैं तो रात बहुत देर हो गई थी, मैं बहुत देर से उठी हूँ आज। और उसके बाद मैंने नाश्ता किया है और नाश्ता किए बगैर मैं कभी भी कोई काम नहीं कर सकती। मेरी ये बचपन से ही आदत है कि मैं सबसे पहले उठूँगी और मैंने नाश्ता करना है लाज़मी। तो मैंने किया नाश्ता, बेटी मेरी अभी तक सो रही थी तो मैंने सोचा कि फिर मैं नाश्ते के बाद जो है ना काम निपटाना शुरू कर दूँ, यानी मुझे किचन जो है ना आज नीट करना था। और इतने दिनों से किचन की जो है ना तीन दिन से कोई भी जो है मैंने डीप क्लीनिंग नहीं की थी, मैं ऊपर ऊपर से ही बस काउंटर्स वगैरह सब साफ़ कर रही थी, सफाई अच्छी तरह से कर रही थी। लेकिन फिर भी जब कोई रहने आ जाता है ना यहाँ तो फिर थोड़े से हम लोग बिज़ी भी हो जाते हैं और फिर दिल चाहता है कि बैठ के खूब सारी बातें बातें करें। तो इसलिए फिर जो है ना आज मैंने सोचा मैं ये काम कर लेती हूँ और ज़्यादा काम मुझे नहीं था, दोपहर के लिए खाना बना हुआ था और रात को बस मुझे जो है ना खाना बनाना था, तो इसलिए फिर मैंने सोचा कि मैं ये सब काम कर लेती हूँ। और आज मैंने जो है ना अपने फ्रिज की भी जो है थोड़ी सी क्लीनिंग कर दी थी, यानी कि जो भी बर्नियाँ वगैरह छो छोटी मोटी और जो भी कंटेनर्स वगैरह थे वो सब खाली किए मैंने, तो उनको भी मैंने वॉश कर लिया। और फ्रूट की बकेट थी या वेजिटेबल बकेट्स वगैरह जो भी थी ना, उनमें थोड़ी छोटी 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 सी तो एक एक दो दो चीज़ें रह गई थी, तो वो सब मैंने छोटी चीज़ों में कन्वर्ट करके और फिर मैंने सोचा कि आज मैं इसको भी धो लेती हूँ। और फ्रिज में भी एक हाथ मैंने मार दिया था ताकि फ्रिज मेरा क्लीन रहे। और मुझे जो है ना एक समझ लें एक जुनून सा है कुछ सफाई का, पता नहीं क्यों, तो इसलिए जो है ना मेरा दिल चाहता है कि मेरी कोई चीज़ भी कभी गंदी ना हो। तो बहरहाल ये सब सारे काम हो रहे थे साथ साथ, फिर मेरी बेटी जो है वो उठ गई थी। तो आजकल वो घर पे है तो इसलिए घर की क्लीनिंग की जो है ना मुझे इतनी ज़्यादा फ़िक्र नहीं होती, वो जो है घर की क्लीनिंग वगैरह सब कर लेती है और मैं किचन ही देख लेती हूँ। तो बस फिर इस तरह से मिलजुल के हमारा काम हो जाता है और मुझे बहुत आसानी हो रही है अपनी बेटी की छुट्टियों से, लेकिन ये छुट्टियाँ जो है ना वो ख़त्म होनी है, ज़ाहिर सी बात है, और मुझ पर दोबारा जो है ना डबल डबल से बर्डन पड़ने वाला है, लेकिन फिर भी चलो सुकून है। और तो ये सारे बर्तन वगैरह धो के फिर मैंने सारे काउंटर्स जो है ना उनको डीप क्लीन किया, साथ थोड़ी कबर्ड्स वगैरह थी वो सब अपने जो है ना कैबिनेट्स वगैरह सब ठीक करा। तो बस इसी तरह से जो है ना सारे काम चलते गए <coughs> और घर में जो है ना हमारे सन्नाटा हो गया। हम लोग अपने भांजे की बातें जो है ना वो मैं बार बार कर रही थी और मुझे बहुत याद आ रहा था वो। तो बस इस तरह से हम हमारे काम जो है ना निमट जाते हैं पूरे दिन के। आप लोग बताइएगा कि आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं और मेरे ख़्याल से शायद स्कूल भी खुलने वाले हैं या खुल गए हैं। और।
कुछ स्कूल्स जो हैं वो तो अभी सितंबर तक खुलेंगे और कुछ स्कूल जो हैं वो अभी खुलने वाले हैं। तो अब मुझे ना ज़्यादा पता नहीं चलता कि स्कूल में पेपर्स कब हो रहे हैं, कब खुलेंगे, का क्या चल रहा है, इसलिए कि मेरी बेटी जो है यूनिवर्सिटी में आ गई है और जब वो स्कूल में थी, कॉलेज में थी तो फिर मुझे हर चीज़ की जो है ना बड़ी अच्छी सी मालूमात रहती थी। लेकिन अभी जो है ना मैं अपनी बेटी से पूछ रही होती हूँ कि स्कूल खुल गए हैं क्या और कॉलेजेस में पेपर्स कब हुए हैं। तो अब इस अब इस तरह से ऐसा हो गया है, वरना जो है ना बच्चे रहते हैं ना तो फिर वो ख़्याल भी रहता है कि हाँ भाई अब स्कूल खुलने वाले हैं। और जब बेटी का मेरे स्कूल था तो फिर हम लोग इसी तरह से समर वेकेशंस पूरे उसमें चलता रहता था और फिर हम लोग जो है वो स्कूल खुलने की तैयारी करते थे, कोर्स आता था, कवर आते थे, सब कुछ आता था। लेकिन अब जो है वो यूनिवर्सिटी लेवल पे जो है बिल्कुल ही लाइफ चेंज हो चुकी है। तो बस इस तरह से जो है ना अभी मुझे ज़्यादा पता नहीं चलता, लेकिन अभी ये कि सुबह सुबह बच्चों का जो है ना शोर आना शुरू हो जाएगा घर में, आ, सब बच्चे बस बाहर से जा रहे होते हैं गली में से भी, तो फिर जो है ना काफ़ी शोर रहता है, वैन्स का बहुत ज़्यादा शोर रहता है। तो ये भी एक अच्छी अपनी लाइफ होती है। तो बस सारे काम से निमट के और फिर शाम हो चुकी थी। शाम को फिर मैंने सोचा कि आज जो है ना आलू गोश्त बना लूँ, बेटी का मेरा आलू गोश्त खाने का बहुत दिल था। तो फिर पापा ने कहा हाँ आलू गोश्त बना लो, आलू गोश्त भी अच्छा लगता है। तो पापा ने जो है ना वो आलू बहुत ही कम खाया, यानी कि एक पीस बस उन्होंने खाना होता है, उनको एसिडिटी का थोड़ी प्रॉब्लम है इसलिए। लेकिन मैं जो हूँ ना वो मुझे तो आलू गोश्त में आलू बहुत पसंद है और ताहिरी में जो है ना आलू बहुत अच्छे लगते हैं। ताहिरी के तो हर निवाले में जो है ना वो आलू होने चाहिए। तो बस फिर मैंने यहाँ पे ना आलू गोश्त चढ़ाने चढ़ाने लगी थी और ये हमारा मज़ेदार सा खाना। तो आलू गोश्त के साथ जो है ना तंदूर की रोटी बहुत मज़े की लगती है। तो जैसे ही मैंने आलू गोश्त चढ़ाना शुरू किया तो बेटी मेरी कहने लगी कि ना तंदूर की रोटी भी होनी चाहिए। तो फिर मैंने कहा अच्छा चलो देखते हैं, अभी खाना वगैरह चढ़ा लेते हैं, खाना बन जाए तो फिर हम लोग जो है वो तंदूर की रोटी लेते हैं, चलते हैं और थोड़ी गप्पे शप्पे लगाते रहेंगे, यानी वॉक भी हो जाएगी। और मुझे वॉक करने का बेइंतहा शौक़ है, तो वॉक जो है ना वो फिर इसी तरह से करते हैं कि कहीं कुछ लेने जाना है तो फिर मैं टाइम जो है ना वो मगरिब के बाद का ही रखती हूँ। और दिन में तो बहुत धूप होती है और फिर थक भी जाते हैं ज़्यादा दिन में, तो इसलिए फिर मैं मगरिब के बाद जो है ना निकलना पसंद करती हूँ। तो बस यहाँ पे देखिए खाना रेडी हो गया था और आलू गोश्त ये देखें जी मज़ेदार सा रेडी हो गया। इसकी रेसिपी इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट टाइम कभी ज़रूर मैं शेयर करूँगी। मज़ेदार हमारा जो है ना देगी जैसा ना कौरमे जैसा आलू गोश्त मैंने बनाया था, वो बहुत मज़े का बना था। और फिर मगरिब के बाद जाके मैं जो है ना रोटियाँ भी ले आई थी और रोटी, और फिर बेटी ने कहा कि ताफ्तान भी ले लें, और कभी भी मेरी बेटी ताफ्तान नहीं खाती है, लेकिन आज उसका दिल चाहा कि ताफ्तान ले लें तो आलू गोश्त के साथ मज़े का लगेगा। फिर मैंने पापा से जो है ना पूछा तो कहने लगे हाँ खा लूँगा मैं भी। तो फिर हम लोग ने एक ताफ्तान भी लिया और वो एक ताफ्तान ख़त्म करना भी मुश्किल हो गया, नहीं खाया जा रहा था बिल्कुल। तो ये देखें जी मज़ेदार आलू गोश्त तैयार है। और अब मैं खाना जो है ना ऊपर लेकर जाऊँगी, इसलिए कि पापा की तबीयत कुछ ठीक नहीं है तो वो नीचे नहीं आएंगे। तो बस ये देखें जी, और रोटियों के साथ क्या हुआ ये मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखें जी रास्ते में गरम गरम रोटी के साथ ये कौन करता है, ये सब ने किया होगा अपने बचपन में, मैंने भी किया है। यानी गरम गरम रोटी बीच में रास्ते में से तोड़ तोड़ के खाते हुए आना, तो ये मेरी बेटी ने किया है। तो बस ये हमारी सारा जो है ना खाना रेडी हो गया था। खाना खाया, खाना खा के फिर सब जब बर्तन वगैरह वॉश किए।
तो घर में जो है ना काफ़ी सन्नाटा लग रहा था और बेटी मेरी काफ़ी उदास थी। तो फिर मैंने सोचा चलो हम लोग फालूदा खा के आते हैं आज। तो रात के टाइम फिर हम लोग निकले फालूदा खाने। हमारे घर से थोड़ी सी दूर जो है ना ये फालूदे की दुकान है, यानी इतना है कि वॉक करते में दस मिनट की वॉक में हम पहुंच जाते हैं। तो ये बहुत मज़े का फालूदा है इनका, इनके पास जूसेस भी हैं और आइसक्रीम भी, फालूदा तो बहुत मज़ेदार। हमने सेकंड टाइम खाया था, जब फ़र्स्ट टाइम खाया था तो हमें बहुत अच्छा लगा। फिर हमने डिसाइड किया था कि हम सेकंड टाइम जो है ना फिर यहीं आएंगे। तो हमारे पूरे एरिया में ये एक ही शॉप है, तो इसलिए जो है ना यहाँ पे हम लोग आए। और इनकी क्लीनिंग जो है ना वो बहुत अच्छी, नीट एंड क्लीन इनका जो है ना बना हुआ था, फुल एसी, और बड़ा मज़ा आ रहा था यहाँ बैठ के। और आप देख सकते हैं फ्लोर भी कितना क्लीन हुआ हुआ है। मैंने इनसे ना परमिशन ले ली थी, तो उन्होंने कहा हाँ आप थोड़ी सी वीडियो बना लें, कोई मसला नहीं है। तो मज़ेदार सा फालूदा और बहुत अच्छी क्वांटिटी में, यानी कि आप देखें पहले जब हम फ़र्स्ट टाइम आए थे ना खाने तो ये टू हंड्रेड रुपीज़ का था, लेकिन अभी उन्होंने हमें वन एटी का दिया। और ये देखें जी, तो हमें हैरत हो रही थी कि पैसे तो हर जगह बढ़ रहे हैं, लेकिन इनके पैसे जो है ना वो थोड़े कम हो गए थे। और स्पेशल फालूदा था वन एटी का, तो जो कि बहुत मज़े का था। फुल ग्लास अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगी भी, तो कितना मज़े का फालूदा जो है ना, ठंडा ठंडा बिल्कुल। और सबसे अच्छी बात ये कि माहौल जो है ना वो बहुत साफ़ सुथरा, तो फैमिलीज़ भी और ज़्यादा आई हुई थी। तो हमने यहाँ बैठ के अपना फालूदा जो है ना ठंडा ठंडा enjoy किया और वाकई में बहुत मज़ा आ गया और ख़ूब सारी बातें की। तो ये देखें जी, ज़बरदस्त हमारा स्पेशल फालूदा है और बहुत मज़ा आया हमें इसे खा के, ठंडा ठंडा सा। और आप देख सकते हैं इसमें पाइनएप्पल्स, एप्पल्स और आइसक्रीम, तीन तरह की उसने आइसक्रीम वगैरह भी सब ऐड की हुई थी। तो बस ये फालूदा खाया और फिर हम खाने के बाद घर चले गए और बस फिर हम लोग सोने की तैयारी की। I hope आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।